हेलो स्टूडेंट्स, आज अपन स्टार्ट करेंगे इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के एमसीक्यू। लास्ट क्लास में अपन ने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से रिलेटेड बेटा इंपॉर्टेंट जो थ्योरी पार्ट था वो कवर किया था, तो स्टार्ट करते हैं एमसीक्यू। फर्स्ट क्वेश्चन है molar conductivity of 0.5 mole per decimetre cube. Solution है किसका बेटा? सिल्वर नाइट्रेट का सॉल्यूशन है ये, विद इलेक्ट्रोलिटिक कंडक्टिविटी। जो कंडक्टिविटी जिसको अपन केपा से डिनोट करते हैं, और ये कितना है देखो, इसमें केपा गिवन है बेटा अपने को, केपा है five point seven six, five point seven six into ten to the power minus three siemens centimetre inverse. और क्या दे रखा बेटा? कंसंट्रेशन दे रखा अपने को, कंसंट्रेशन सी है या मोलरिटी लिख दो बेटा इसको, 0.5 मोल पर डेसीमीटर क्यूब या पर लीटर ले सकते हैं बेटा इसको। और निकालना क्या अपने को? मोलर कंडक्टिविटी निकालना बेटा। तो देखो मोलर कंडक्टिविटी का फॉर्मूला क्या होता है, केपा इंटू थाउजेंड अपॉन में मोलरिटी। ठीक है, मोलर कंडक्टिविटी का फॉर्मूला क्या है? केपा इंटू थाउजेंड अपॉन में मोलरिटी। तो केपा कितना गिवन अपने को यहाँ पे, केपा गिवन है 5.76 into ten to the power minus three into में थाउजेंड डिवाइडेड बाय 0.5। तो देखो यहाँ पे बेटा टेन की पावर माइनस थ्री से टेन की पावर ये थ्री कैंसिल हो जाएगा, और पॉइंट फाइव को अगर अपन करें यहाँ पे तो ये क्या था बेटा, फाइव बाई टेन था, इसका डेसिमल हटा देते हैं, इसका डेसिमल हटाएंगे ये तो इंटू में टेन आ गए, तो फाइव से किया टू पे गए ये, फाइव टू जा टेन, और फाइव पॉइंट सेवन सिक्स को बेटा टू से मल्टीप्लाई करना है तो अप्रोक्स बेटा इलेवन के समथिंग आएगा। तो अपने पास आंसर देखो बी आंसर दे रखा है ये, तो कितना आ रहा होगा बेटा इसका, इलेवन पॉइंट समथिंग आ रहा होगा बेटा ये। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। 5.76 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 11.52 के आसपास आ जाएगा बेटा ये। ठीक है, तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या था, बी था। निकालना क्या था बेटा इसमें, मोलर कंडक्टिविटी निकालना है, तो फॉर्मूला याद रखना केपा इंटू थाउजेंड अपॉन में मोलरिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ड्यूरिंग द इलेक्ट्रोलिसिस. अब देखो फैराडे के बेटा दो लो पढ़े थे अपन ने, एक लो क्या था कि जो अमाउंट अगर कोई सब्सटेंस डिपॉजिट या लिबरेट हो रहा है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होगा, क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी पास। देखो ये पढ़ा था अपन ने फर्स्ट लॉ में, W directly proportional to Q, और यहाँ से बेटा डायरेक्टली को हटाएंगे तो एक कांस्टेंट लगा रहे थे अपन जेड, जिसको अपन इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट बोल रहे थे, और ये जेड क्या होता है बेटा, ई अपॉन में इक्विवेलेंट वेट अपॉन में छियानवे पाँच सौ आता है।
इंटू में क्यू क्या होता है बेटा, आई इंटू टी होता है। ये अपने पास क्या आ जाता है, डब्ल्यू आ जाता है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस डिपॉजिट और लिबरेटेड। अब देखो क्वेश्चन में क्या कह रहा है यहाँ पे कि during the electrolysis of molten sodium chloride the time required to produce 0.10 mole of chlorine gas using a current of 3 ampere. देखो क्या पूछा बेटा, इस बार टाइम में पूछा हुआ है। तो देखो टाइम रहा अपने पास यहाँ पे टी, और अपने को मोल दे रखा है बेटा, क्या दे रखा है, मोल दे रखा है। देखो मैं ये फॉर्मूला यूज करता हूँ, W equals to, W equals to क्या बेटा, ई अपॉन में छियानवे पाँच सौ इंटू में आई इंटू टी। ठीक है, अपने को टाइम निकालना बेटा इस क्वेश्चन में। अब देखो टाइम किस में आएगा बेटा, सेकंड में आएगा, ध्यान रखना इसमें फॉर्मूले से। बट यहाँ पे डब्लू दे रखा है, अमाउंट दे रखा है, और अपने को दे रखा क्या बेटा यहाँ पे क्वेश्चन में, अमाउंट ना देख के मोल गिवन है। क्या गिवन है यहाँ पे, मोल। तो देखो आपको पता है बेटा मोल क्या होता है, मास बाई मोलर मास। तो मैं डब्लू को क्या लिख सकता हूँ यहाँ से, डब्लू आ गया बेटा यहाँ पे mole multiply by molar mass. W क्या जाएगा, mole multiply by molar mass. तो बेटा डब्लू की जगह अपन क्या लिख सकते हैं, mole multiply by molar mass. ये किसके इक्वल होगा, ई अपॉन में छियानवे पाँच सौ इंटू में आई इंटू में टी। ठीक है, अब देखो बेटा यहाँ पे वैल्यू पुट करते हैं, मोल कितना गिवन अपने को यहाँ पे 0.1। उसके बाद बेटा मोलर मास देखो यहाँ पे क्लोरीन गैस है तो बेटा मोलर मास कितना आएगा यहाँ पे 71 आ जाएगा ये। ठीक है, क्लोरीन गैस का मोलर मास कितना होता है बेटा 71 होता है। आगे बेटा ई इक्विवेलेंट मास कितना होता है बेटा क्लोरीन का, ये होता है 35.5। इक्विवेलेंट मास कितना होगा क्लोरीन का 35.5 अपॉन में छियानवे पाँच सौ इंटू में जो आई जो करंट है बेटा वो कितना गिवन है अपने को यहाँ पे 3 एम्पियर गिवन है ये, तो आई कितना हो गया 3 इंटू में टाइम आपको निकालना बेटा ये। ठीक है, तो देखो यहाँ से टी क्या आ जाएगा अपने पास, देखो टी आ जाता है, देखो यहाँ से टी निकाल रहा हूं मैं, तो टी इक्वल टू आ जाएगा अपने पास 0.1 मल्टीप्लाई बाय 71 इंटू में छियानवे पाँच सौ और डिवाइड में आ जाता है बेटा ये, ये आ जाएगा 35.5 इंटू में थ्री, ठीक है। तो देखो यहाँ से थर्टी फाइव पॉइंट फाइव को करेंगे बेटा टू पे चला जाएगा ये, तो देखो यहाँ से मिल गया अपने को जीरो पॉइंट वन को टू से मल्टीप्लाई करते हैं, देखो ये आ जाता है अपने पास zero point two, zero point one multiply by two multiply by nine six five double zero, और इसको डिवाइड करना अपने को, डिवाइड करना थ्री से, ये आ रहा बेटा अपने पास यहाँ पे six four three three point three, ये आ जाएगा सेकंड आ जाएगा, ठीक है। और इसको बेटा अगर अपने को मिनट में करना बेटा इसका आंसर, तो इसको डिवाइड किससे कर देंगे कहते हैं sixty four point sixty four three three point three को डिवाइड कर देंगे अपन सिक्सटी से, तो ये आ जाएगा अपने पास मिनट में आंसर आ जाएगा। तो बेटा ये अप्रोक्स क्या बेटा आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, ये चौसठ सौ तैंतीस है, तो साठ से करेंगे तो अप्रोक्स किस पे जाएगा बेटा, ये एक सौ सौ के आसपास जाएगा। तो सौ के आसपास बेटा आंसर अपने पास ये रहा, अपने को एग्जैक्ट भी नहीं सोल्व करना पड़ेगा। तो अप्रोक्स में बेटा आंसर आ रहा होगा ये, ठीक है। एग्जैक्ट तो एक सौ दस आएगा नहीं, तो उसके थोड़ा सा आसपास मिलेगा बेटा एक सौ पाँच छः सात आठ, ठीक है। तो आप इतना लोगे तो आप इसका आंसर इसी पे राउंड अप में जाओगे, ठीक है। जैसे मान लो इसका एग्जैक्ट करेंगे तो ये आपका सिक्स फोर थ्री को सिक्सटी से करेंगे तो ये वन पे गया बेटा, ये सिक्सटी वन या सिक्सटी, ये फोर थ्री, हम्म, उसके बाद थ्री थ्री, तो ये अप्रोक्स बेटा वन जीरो सेवन के समथिंग आ रहा होगा, ठीक है। तो वन जीरो सेवन को राउंड अप में कितना लिख देंगे अपन, वन हंड्रेड टेन लिख देंगे, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन है, number of electron delivered at the cathode during electrolysis of a current, electrolysis by a current of one ampere in sixty second, और चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन अपने को दे रखा बेटा। देखो यहाँ पे ये पूछा है, सॉरी, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने डिलीवर हो रहे हैं बेटा यहाँ पे। देखो सबसे पहले तो अपन अपने को पता है यहाँ पे कि अगर मैं कहूँ कि एक इलेक्ट्रॉन है बेटा तो उस पर चार्ज कितना होता है, वन पॉइंट सिक्स इंटू में टेन के पावर माइनस नाइनटीन कूलम। या ऐसे लिख दो बेटा कि वन पॉइंट सिक्स इंटू में टेन के पावर माइनस नाइनटीन कूलम था ये, ये इसका मतलब क्या बेटा, एक इलेक्ट्रॉन है इसका मतलब, ठीक है। और अपने को देखो एक एम्पियर करंट है बेटा और साठ सेकंड का दे रखा है टाइम, ठीक है। तो इसका मतलब मैं यहाँ से पहले क्या निकाल लूँ, यहाँ से ये क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी निकाल लो बेटा, क्यू। तो क्यू क्या होता है, आई इंटू टी होता है बेटा।
क्यू क्या होता है, आई इंटू टी। तो आई कितना बेटा अपने पास यहाँ पे वन एम्पियर करंट है बेटा, टाइम कितना है सिक्सटी सेकेंड है, तो बेटा कितना आ गया सिक्सटी कुलाम चार्ज है। जो क्वांटिटी है बेटा ये कितने अपने पास सिक्सटी कुलाम है, मतलब इतने कुलाम में बेटा एक इलेक्ट्रॉन डिलीवर हो रहे थे। तो आपसे पूछा ही है कि बेटा इतने एम्पियर में इतना सेकंड दे रखा है, मतलब सिक्सटी कुलाम चार्ज है बेटा अपने पास, तो सिक्सटी कुलाम में कितने इलेक्ट्रॉन डिलीवर होंगे। तो एक में बेटा देखो इतने में एक इलेक्ट्रॉन था बेटा, और सिक्सटी में कितना हो जाएगा यहाँ पे, एक कुलाम चार्ज के लिए लिख लेता हूँ मैं, एक कुलाम के लिए कितना आ गया वन अपॉन में वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन इलेक्ट्रॉन। और बेटा सिक्सटी कुलाम में कितना हो जाएगा ये, सिक्सटी कुलाम में आ जाएगा वन अपॉन में वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन के पावर माइनस नाइनटीन इंटू में क्या आ जाएगा बेटा ये सिक्सटी, ठीक है। तो बेटा सिक्सटी को अपना आंसर देखो यहाँ पे पावर के टर्म में बात करें पहले तो देखो सिक्सटी अपॉन में वन पॉइंट सिक्स, तो सिक्सटी को वन पॉइंट सिक्स से डिवाइड कर देते हैं, सिक्सटी डिवाइडेड बाय वन पॉइंट सिक्स, तो ये आता है बेटा थर्टी सेवन पॉइंट फाइव इंटू में बेटा ये टेन की पावर माइनस नाइनटीन था, ये ऊपर जाएगा तो ये हो गया अपने पास टेन की पावर प्लस का नाइनटीन, ठीक है। अब देखो आंसर ये आया है, तो बेटा चेक करो यहाँ पे कौन सा आंसर मिलेगा अपने पास। देखो यहाँ पे पावर अगर मैं एक डेसिमल बेटा इस पे लेके जाऊँ यहाँ पे लेफ्ट में, तो देखो कितना आ गया मेरे पास थ्री पॉइंट सेवन फाइव, और पावर क्या हो जाएगी बेटा एक इंक्रीज हो जाएगी टेन की पावर ट्वेंटी, तो अपने पास देखो सी आंसर है यहाँ पे इसका, ठीक है। तो कौन सा आएगा इसका आंसर, सी हो जाएगा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। व्हेन 0.1 मोल किसका बेटा M N O four two negative है यहाँ पे, ठीक है, M N O four two negative oxidise हो रहा है यहाँ पे, तो कह रहा है कितनी क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी रिक्वायर्ड होगी, किसके लिए दे रखा बेटा यहाँ पे M N O four two negative से एम एन ओ फोर में बेटा इसको ऑक्सीडाइज होना है, ठीक है। तो बेटा यहाँ पे देखो सबसे पहले मैग्नीज का ऑक्सीडेशन नंबर निकालना। देखो जिसका ऑक्सीडेशन नंबर कैसे निकालते हैं बेटा, रिडॉक्स में पढ़ा था अपन ने, जिसका अपने को मान निकालना उसको एक्स मान लेना, ऑक्सीजन का माइनस दो होता है तो चार ऑक्सीजन है तो बेटा माइनस के आठ हो गया, और ये उस तरफ जाएंगे तो इक्वल के उधर गए बेटा प्लस के आठ और दो नेगेटिव चार्ज है तो कितना बच जाएगा यहाँ पे प्लस का सिक्स। तो मैं लिख सकता हूँ, देखो जिसको नहीं आता बेटा उसके लिए लिखता हूँ मैं यहाँ पे M N O four two negative था तो मैग्नीज का निकालना बेटा, जिसका निकालना उसका एक्स लिख लिया, एक ऑक्सीजन का माइनस का दो, चार का कितना होगा बेटा माइनस का आठ, इक्वल टू बेटा कितना चार्ज है टू नेगेटिव चार्ज है, तो एक्स कितना आ गया यहाँ से सोल्व करेंगे इसको तो प्लस सिक्स आ जाएगा, एक्स कितना आ गया प्लस सिक्स, तो बेटा ये एक्स आ गया अपने पास यहाँ पे प्लस सिक्स, प्लस सिक्स लिख देता बेटा ये, ठीक है।
प्लस सिक्स से। अब देखो यहाँ पे देखो कितना पर, ये अपने पास पर मैग्नेट आयन है बेटा ये, तो माइनस के आठ थे बेटा, उधर के प्लस के आठ, एक नेगेटिव चार्ज है, तो इस पे क्या आएगा प्लस का सात। देखो छह से बेटा किस पे गया सात पे, तो एक इलेक्ट्रॉन क्या कर देगा ये लॉस कर देगा, ठीक है। कितने इलेक्ट्रॉन लॉस कर रहा है बेटा यहाँ पे, एक इलेक्ट्रॉन लॉस कर रहा है। अब मान लो बेटा देखो इसका एक मोल है, इसका एक मोल ऑक्सीडाइज हो रहा है, तो बेटा ये एक मोल इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है यहाँ पे लॉस कर रहा है। और एक मोल इलेक्ट्रॉन के लिए बेटा कितना करंट चाहिए अपने को, एक फैराडे चाहिए बेटा। एक मोल इलेक्ट्रॉन के लिए एक मोल अपने पास क्या बेटा M N O four two negative ion था, इसको ऑक्सीडाइज होने के लिए किसमें M N O four negative में, तो इसको कितना चाहिए बेटा यहाँ पे एक मोल इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या बेटा है वन फैराडे करंट, ठीक है। एक मोल का मतलब कितना होता है वन फैराडे करंट होता है बेटा। कैसे होता है ये, देखो एक मोल, एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कुलम, और बेटा इसको मल्टीप्लाई कर दें एक मोल से six point zero two two into ten to the power twenty three, तो कितना आ जाता है बेटा ये, ये आता है छियानवे पाँच सौ। इसी को अपन क्या बोलते हैं वन फैराडे, इसी को क्या बोलते हैं अपन वन फैराडे बोलते हैं बेटा ये। तो देखो कितना आ जाएगा अपने पास यहाँ पे, ये हो गया बेटा वन फैराडे। एक मोल पर magnet M N O four two negative था बेटा ये, तो इससे क्या अपने को कितना करंट चाहिए इसको ऑक्सीडाइज करने के लिए, एक फैराडे करंट चाहिए बेटा। अब क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कितने दे रखे अपने को बेटा यहाँ पे जीरो पॉइंट वन मोल, तो देखो zero point one mole M N O four two negative है, तो इसके लिए देखो कितना फैराडे चाहिए बेटा अपने को, वन अपॉन में वन फैराडे इंटू में कितना आ जाएगा बेटा जीरो पॉइंट वन आ जाएगा ये। देखो वन फैराडे कितना था बेटा यहाँ पे, ये, ये था छियानवे पाँच सौ, मल्टीप्लाई में क्या इसको पॉइंट वन, ठीक है जीरो पॉइंट वन, तो बेटा इसका डेसिमल हटाएंगे यहाँ पे, तो डिवाइड में क्या, क्या क्या आ जाएगा बेटा टेन आ गया, तो बेटा एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, तो आंसर कितना आ गया अपने पास छियानवे पचास, नाइन सिक्स फाइव जीरो कूलाम, ये आ जाएगा बेटा नाइन सिक्स फाइव जीरो कूलाम। तो इतना बेटा अपने को करंट की रिक्वायरमेंट होगी, इतनी इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायरमेंट होगी, नाइन सिक्स फाइव जीरो कूलाम बेटा आंसर क्या अपने पास सी आंसर है देखो ये, ठीक है। अब देखो इसमें एक फैराडे बेटा यहाँ पे ये लिख सकते हो आप, एक फैराडे में कितना था बेटा छियानवे पाँच सौ कूलाम था, ठीक है, कूलाम के टर्म में लिखना है तो अपने को।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Button cell used in watches function as the following. तो बेटा एक जो बटन सेल होता है जो घड़ियों में यूज करते हैं उसकी ये बेटा हाफ सेल रिएक्शन, ये फुल ये दे रखी है बेटा, ओवरऑल रिएक्शन लिखी हुई है और ये हाफ सेल रिएक्शन लिखी हुई है। तो अपने को क्या निकालना बेटा, सेल पोटेंशियल निकालना है। क्या निकालना है, सेल पोटेंशियल। तो देखो सेल पोटेंशियल कैसे निकालते हैं बेटा, ई सेल निकालना अपने को, सेल पोटेंशियल स्टैंडर्ड कंडीशन पे निकालना बेटा ये। तो क्या होता है, E naught cathode minus E naught anode. Cathode के रिडक्शन पोटेंशियल में से बेटा एनोड का रिडक्शन पोटेंशियल माइनस कर दो। तो देखो ये दोनों वैल्यू बेटा कौन सी दे रखी है, देखो ये रिडक्शन हुआ ना इलेक्ट्रॉन गेन, यहाँ भी इलेक्ट्रॉन गेन, तो ये दोनों वैल्यू बेटा कौन सी दे रखी है, रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यूज गिवन अपने को। ये कौन सी वैल्यू दे रखी है, रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू। अब अपने को ये देखना बेटा कि इस सेल में ऑक्सीडेशन किसका हुआ है, रिडक्शन किसका हुआ है, ठीक है। तो बेटा ये कैथोड माइनस एनोड, तो अपने को पता है एनोड पे ऑक्सीडेशन होता है, कैथोड पे रिडक्शन होता है बेटा ये। तो देखो जिंक का क्या हुआ बेटा, यहाँ पे जिंक का हो रखा है बेटा यहाँ पे ऑक्सीडेशन, जिंक का ऑक्सीडेशन हुआ है, इट मीन्स ये क्या होगा बेटा, एनोड होगा, ठीक है। और Ag2O का बेटा इसमें क्या हुआ है, ये रिडक्शन हुआ है, तो ये क्या होगा अपने पास, कैथोड। तो E naught cathode minus anode करना, कैथोड कौन सा बेटा, सिल्वर ऑक्साइड वाला है, तो सिल्वर ऑक्साइड वाले के लिए वैल्यू कितनी है, 0.34 है। तो देखो अपने पास ये वैल्यू कितनी है बेटा, ये 0.34 माइनस में एनोड के लिए देखो बेटा यहाँ पे एनोड के लिए था अपने पास जिंक वाला है, तो इसकी वैल्यू कितनी है, जीरो पॉइंट माइनस का 0.6 है बेटा, तो माइनस माइनस देखो यहाँ पे 0.76 वोल्ट। तो ये आ गया देखो 0.34 माइनस माइनस क्या हो गया बेटा, प्लस का हो गया 0.76। तो इन दोनों का बेटा कितना आ जाएगा, ये 1.10 वोल्ट आ रहा होगा ये, ठीक है। कौन सा आ रहा बेटा ये 1.10 वोल्ट, 1.10 वोल्ट। तो ये आंसर हो जाएगा बेटा, ठीक है। सेल पोटेंशियल कैसे निकालते हैं, E cathode minus E anode. याद रखना बेटा कैथोड कौन सा होगा, कैथोड होगा जिसका रिडक्शन हुआ था, एनोड कौन सा होगा जिसका ऑक्सीडेशन हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many gram of cobalt metal will be deposit when a solution of cobalt second chloride. बेटा कोबाल्ट सेकंड क्लोराइड क्या होता है, COCl2, ये कोबाल्ट सेकंड क्लोराइड है, इसको इलेक्ट्रोलाइज किया बेटा, इसका एक्वस सॉल्यूशन था और इसको क्या कर दिया बेटा, इलेक्ट्रोलाइज कर दिया, मतलब इसमें इलेक्ट्रिक करंट पास कर दिया, ठीक है। और कितना करंट दिया बेटा इसमें, 10 एम्पियर दिया है, 109 मिनट के लिए दिया है। तो पूछा बेटा इसका कितना ग्राम डिपॉजिट होगा, ठीक है। तो देखो बेटा यहाँ पे भी अपन देखते हैं, तो W देखो यहाँ पे फैराडे फर्स्ट लॉ बेटा, तो फर्स्ट लॉ क्या था, W इक्वल टू होता है ZIT।
बेटा जेड क्या होता है, ई अपॉन में छियानवे पाँच सौ इंटू में आई इंटू टी, ठीक है। उसके बाद देखो बेटा ये अगर इसकी बात करें, इसके इक्विवेलेंट वेट की बात करें कोबाल्ट का, देखो कोबाल्ट का एटॉमिक मास कितना था बेटा, 59 था, तो इक्विवेलेंट मास क्या होगा, देखो कोबाल्ट का इक्विवेलेंट मास ऑफ कोबाल्ट, तो ये होता है बेटा मोलर मास डिवाइडेड बाय इसकी वैलेंसी फैक्टर ले ले बेटा ये, ठीक है, या इसका ऑक्सीडेशन स्टेट या इसका चार्ज की बात कर लें तो इसका वैलेंसी फैक्टर बेटा कितना होगा, कोबाल्ट सेकंड क्लोराइड है तो वैलेंसी फैक्टर इसका क्या बेटा 2 है, तो इसका मास कितना था बेटा 59 था, और इसको डिवाइड कर देंगे 2 से, ठीक है। तो ई अपने पास आ गया बेटा 59 बाई टू, ई कितना है 59 बाई टू, इंटू में था बेटा ये छियानवे पाँच सौ, इंटू में देखो आई, देखो बेटा यहाँ पे आई जो करंट है बेटा वो कितना 10 एम्पियर है, तो आई कितना है 10 एम्पियर है, इंटू में देखो टाइम की बात करें बेटा 109 मिनट था, बट इसको अपने को सेकंड में करना है, ये मिनट में गिवन है बेटा, ये इस मिनट को किस में कर लेना, सेकंड में कर लेना, ठीक है। कैसे करेंगे देखो 109 इंटू में 60, ये किस में आ गया बेटा सेकंड में आ गया अपने पास, ठीक है। देखो इसको सोल्व करते हैं, 2 से किया बेटा इसको तो ये आ जाएगा 5 पे चला जाएगा ये, और बेटा 10 से ये 10 कैंसिल हो जाएगा, तो अपने पास ये बच रहा है। देखो 59 को बेटा 5 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, देखो इसका मल्टीप्लिकेशन कर देता हूँ, 59 मल्टीप्लाई बाई 5 मल्टीप्लाई बाई 109, और इसको मल्टीप्लाई करना बेटा 6 से, और इसको डिवाइड कर देते हैं 9650 से, 9650 से बेटा, तो इसका आंसर आया ये 19.99 ग्राम। तो बेटा ये कितना है अपने पास ऑप्शन में, तो बेटा 20 ग्राम दे रखा है, तो बेटा इसको राउंड अप में कितना लिख लेंगे 20 ग्राम। तो ये इसका क्या हो गया आंसर हो जाएगा बेटा ये, ठीक है। तो कौन सा क्वेश्चन आएगा बेटा, कौन सा आंसर होगा इसका, ये बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा जो कोलार्स लॉ पे था, तो क्या पूछा हुआ है इसमें, the limiting molar conductivity of N H four O H निकालना है बेटा। Limiting molar conductivity N H four O H का कैसे निकाल सकते हैं बेटा, एन एच फोर ओ एच क्या होता है, एक वीक वीक इलेक्ट्रोलाइट है ये, ये क्या अपने पास वीक इलेक्ट्रोलाइट, तो जो वीक इलेक्ट्रोलाइट होता है उसकी मोलर कंडक्टिविटी उसकी मोलर कंडक्टिविटी बेटा इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे अपन कोलार्स लॉ की मदद से निकालते हैं। तो देखो कैसे निकालेंगे, देखो मेरे को NH4OH का लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी निकालना है। तो इसके लिए बेटा मेरे को कौन कौन से स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट चाहिए, वैसे तो आपको ऑप्शन देख के पता चल रहा होगा यहाँ पे, तो कौन कौन से चाहिए बेटा। एक तो मेरे को अमोनियम आयन वाला स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट चाहिए, तो एक क्या ले लेंगे बेटा यहाँ पे अपन NH4Cl ले लेंगे, ठीक है। उसके बाद बेटा एक अपने को क्या चाहिए बेटा, OH वाला कोई बेस चाहिए स्ट्रॉन्ग बेस, तो इसमें क्या ले लेते हैं अपन NaOH ले लेते हैं स्ट्रॉन्ग बेस। अब देखो एक्स्ट्रा क्या मिला अपने को यहाँ पे, Cl ion है और एक है यहाँ पे क्लोराइड आयन था बेटा, नीचे क्या सोडियम आयन था। तो इन दोनों को कैंसिल करने के लिए तीसरा जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट लेते हैं बेटा वो क्या लेते हैं, NaCl ले लेते हैं। तो इन तीनों की हेल्प से अपन क्या निकालेंगे बेटा, मोलर कंडक्टिविटी निकालते हैं किसकी, NH4OH की। अब देखो बेटा NH4 चाहिए बेटा एक तो अपने को, और साथ में क्या चाहिए बेटा, OH चाहिए। तो मतलब फर्स्ट को और सेकंड को तो क्या कर दो बेटा, ऐड कर दो, मतलब इन दोनों की लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी को ऐड कर देता हूँ और तीसरे वाले को क्या कर दो बेटा, माइनस कर दूं। तो देखो इनको ऐड किया बेटा, तो इसकी मोलर कंडक्टिविटी को मैंने ऐसे लिखा, molar conductivity of NH4Cl plus में molar conductivity of NaOH minus में क्या आ जाएगा बेटा, मोलर कंडक्टिविटी ऑफ NaCl। और ये बेटा किसके इक्वल मिलेगा, ये ये आ जाएगा molar conductivity of NH4OH। क्या आ जाएगा ये, NH4OH, ठीक है। तो देखो बेटा कौन सा ऑप्शन है यहाँ पे, NH4Cl ये रहा बेटा। देखो फर्स्ट ऑप्शन में NH4Cl चाहिए अपने को, ये रहा NH4Cl, साथ में बेटा NaCl तो माइनस हुआ है, तो ये वाला ऑप्शन तो है नहीं बेटा अपने पास, ठीक है। सेकंड में देखो यहाँ पे NH4OH और NH4Cl की मोलर कंडक्टिविटी को ऐड कर दिया, और H, और तीसरा क्या था बेटा, NaCl को माइनस करना है। तो देखो इस ऑप्शन में है अपने पास, फोर्थ ऑप्शन यही आ रहा बेटा, NH4Cl molar conductivity of NaOH था बेटा इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे, माइनस में क्या कर देंगे बेटा, मोलर कंडक्टिविटी ऑफ NaCl। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा, डी आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, molar conductivity at infinite dilution पे बेटा। देखो सेम सा क्वेश्चन है बेटा, यहाँ पे इस बार वैल्यू दे दी, किसकी निकालनी है बेटा अपने को, एसिटिक एसिड की मोलर कंडक्टिविटी निकालनी है। तो एसिटिक एसिड के लिए बेटा एक तो क्या चाहिए बेटा अपने को, एसिटेट आयन वाले की चाहिए बेटा ये, इसमें अपने को प्लस किसका चाहिए बेटा, HCl वाले का प्लस चाहिए। और देखो मैं इसको नाम दे देता हूँ बेटा, ये ये अपने पास क्या फर्स्ट है, ये सेकंड है और ये क्या बेटा अपने पास थर्ड स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, ये तीन स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट थे। तो अपने को देखो क्या क्या चाहिए बेटा इसके लिए, एक तो C S three C W H का चाहिए, sorry C S three C W H का निकालना है, तो इसके लिए अपने को एक थर्ड को और बेटा सेकंड को ऐड करना पड़ेगा। मोलर कंडक्टिविटी बेटा थ्री और टू की क्या कर दो, ऐड कर दो, और NaCl की क्या कर देंगे बेटा, माइनस कर देंगे। तो ये किसके इक्वल आ जाएगी बेटा, molar conductivity of acetic acid आ जाएगी अपने पास। किसकी मोलर कंडक्टिविटी आ जाएगी बेटा यहाँ पे, एसिटिक एसिड की आ जाएगी, ठीक है। देखो थ्री क्या बेटा यहाँ पे अपने पास, इसकी वैल्यू बेटा नाइन्टी वन पॉइंट जीरो प्लस में सेकंड था H C L, H C L की कितनी बेटा है फोर ट्वेंटी फाइव पॉइंट नाइन, और माइनस में बेटा फर्स्ट क्या अपने पास N A C L, N A C L की माइनस करेंगे तो कितना वन ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फोर। ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है बेटा ये, ठीक है, डायरेक्ट उठाया हुआ है क्वेश्चन, NEET में आया हुआ है क्वेश्चन वैसे भी। तो इसका अपन सोल्व करते हैं। देखो यहाँ पे देखो ये अप्रोक्स कितना हो गया बेटा, ये देखें तो दो सौ के आसपास हो गए, वन ट्वेंटी सिक्स प्लस नाइन्टी वन, ये आ जाता है बेटा अपने पास सेवेंटी फोर कम था ये, ये आ जाएगा टू हंड्रेड, टू हंड्रेड ट्वेंटी के आसपास हो जाएगा बेटा, ये टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव के आसपास हो रहा होगा, ठीक है। तो इसमें से माइनस कर देंगे बेटा टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, देखो इसको एग्जैक्ट कर लेता हूँ मैं, नाइन्टी वन इसमें प्लस कर दो तो ये आ गया फोर आ गया बेटा, ये सेवन आ गया, नाइन टू इलेवन आ गया और ये टू आ गया, टू वन सेवन पॉइंट फोर हो रहा है बेटा, ठीक है। तो चार सौ पच्चीस में से, सॉरी ये था, क्या कर रहा हूँ मैं, सॉरी, देखो ये नाइन्टी वन और इसको दोनों को ऐड करना बेटा, ये four twenty five point nine plus में नाइन्टी वन, तो ये आ जाता है बेटा अपने पास nine six eleven five, five one six point nine आ गया बेटा। इसमें से माइनस करना अपने को one twenty six point four minus करना है, तो बेटा नाइन में से फोर गया, ये फाइव आ जाएगा, ये पॉइंट सिक्स सिक्स जीरो हो गया बेटा, ये सिक्स में सिक्स गया जीरो, उसके बाद बेटा इलेवन में से टू गया कितना आ जाएगा नाइन आ जाएगा, फोर में से वन गया बेटा थ्री आ जाएगा, तो थ्री नाइन्टी पॉइंट फाइव आपका आंसर हो जाएगा बेटा ये, ठीक है ना। कोलार्स लॉ पे बेटा डायरेक्ट एनसीईआरटी से क्वेश्चन पूछा गया था ये थ्री नाइन्टी पॉइंट फाइव, तो कौन सा ऑप्शन है बेटा यहाँ पे डी है। आपको ये पता होना चाहिए बेटा ये किसके इक्वल होता है, ये ये कैसे निकाला मैंने यहाँ पे, molar conductivity of sodium acetate plus में मोलर कंडक्टिविटी ऑफ HCl और माइनस में क्या किया था बेटा मोलर कंडक्टिविटी ऑफ NaCl, ठीक है। तो यहां से बेटा कितना है अपने पास three ninety siemens centimetre square पर, पर मोल।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है standard electrode potential of three metal. बेटा थ्री मेटल्स दे रखे हैं एक्स वाई जेड, ठीक है, और इनकी वैल्यू दे रखी है बेटा यहाँ पे, एक्स की वैल्यू माइनस का वन पॉइंट टू वोल्ट, इसका बेटा वाई का जीरो पॉइंट फाइव वोल्ट और इसका माइनस का थ्री वोल्ट है बेटा। पूछा है कि इसकी रिड्यूसिंग पावर के अकॉर्डिंग बेटा इनको अरेंज करना है। तो रिड्यूसिंग पावर क्या होती है, रिड्यूसिंग पावर होता है, देखो रिड्यूसिंग पावर की बात करें, ये रिडक्शन पोटेंशियल दे रखे बेटा, रिड्यूसिंग पावर बेटा इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है रिडक्शन पोटेंशियल के, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल, ठीक है। जिसका रिडक्शन पोटेंशियल बेटा सबसे कम होगा, जिसका एसआरपी सबसे कम होगा जिस मेटल का, उसका रिड्यूसिंग पावर या उसकी रिड्यूसिंग स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा होगी, ठीक है। तो देखो सबसे कम किसका बेटा एसआरपी जेड का है, तो इसका मतलब जेड का क्या होगा बेटा अपने पास, सबसे स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग पावर वाला होगा, ठीक है। उसके बाद कौन सा आएगा बेटा, एक्स वाला आएगा, देखो जेड आएगा फिर एक्स आएगा, और सबसे कम किस, सबसे ज्यादा किसका बेटा वाई का है, तो सबसे ज्यादा रिड्यूसिंग पावर किसकी हुई, जेड फिर एक्स फिर वाई। तो कौन सा ऑप्शन अपने पास यहाँ पे, सी ऑप्शन हो जाएगा बेटा ये, ठीक है। याद रखना reducing power inversely proportional SRP, और ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है बेटा एसओपी की होती है, स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, ठीक है। द इलेक्ट्रोड पोटेंशियल फॉर, तो अपने पास देखो रिएक्शन दे रखे बेटा, ये कॉपर टू प्लस था प्लस इलेक्ट्रॉन, इससे क्या बन रहा है बेटा, एक कॉपर एक्वस बना, कॉपर प्लस बना बेटा ये। उसके बाद सेकंड एक है कॉपर प्लस प्लस इलेक्ट्रॉन, इससे क्या बन गया बेटा कॉपर, और दोनों के लिए जो ई नॉट वैल्यू है ना वो दे रखी है अपने को, ई नॉट है इसके लिए फर्स्ट के लिए जीरो पॉइंट वन फाइव था और सेकंड के लिए बेटा ये ई नॉट वैल्यू है जीरो पॉइंट फाइव जीरो वोल्ट, ठीक है। और ई नॉट निकालना है किसका बेटा अपने को, सी यू टू से सी यू का निकालना है, सी यू टू से सी यू का, सी यू टू से सी यू टू से टू इलेक्ट्रॉन लेगा बेटा ये, और ये क्या बन जाएगा, ये सी यू बन जाएगा, ये निकालना बेटा, ठीक है। तो देखो यहाँ से अपन बेटा डायरेक्ट इनको तो ये अपन ने एक पढ़ा था गिब्स फ्री एनर्जी बेटा, तो देखो इसके लिए मैं ये लिख सकता हूँ यहाँ पे गिब्स फ्री एनर्जी क्या होगी बेटा इसके लिए, तो वो डेल्टा जी नॉट होता है ना, ये किसके इक्वल होता है बेटा, माइनस का एन एफ ई नॉट, इसका मैं डी जी वन कर लूँ बेटा, इसको ई नॉट वन मान लेते हैं, तो ये देखो, और इसके लिए कितना आ जाएगा बेटा ये डेल्टा जी ये डेल्टा जी नॉट वन था बेटा, ये ये डेल्टा जी नॉट टू ले लेते हैं, तो ये क्या आ जाएगा माइनस का एन एफ और ये ई नॉट आ जाएगा बेटा। सेकंड रिएक्शन के लिए आ गए, ये फर्स्ट के लिए था बेटा, ये सेकंड के लिए था। और इसका निकालना बेटा अपने को डेल्टा जी थ्री हो गया, वो किसके इक्वल आ जाएगा, इन दोनों को ऐड कर देते बेटा। ये देखो इन इस इक्वेशन को अपन ऐड करेंगे बेटा यहाँ पे, देखो ऐड करने पे ये फाइनल इक्वेशन देखो क्या आएगी, इन दोनों को ऐड कर दें तो फाइनल इक्वेशन यही आने वाली बेटा अपने पास। कैसे देखो ये कॉपर टू प्लस बेटा इस तरफ लेफ्ट में, ये राइट साइड में कैंसिल हो जाएगा, ये देखो ये कैंसिल हो जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रॉन भी बेटा कैंसिल हो जाएगा ये, तो कॉपर टू से क्या आ गया, सी यू आ गया। तो अपन ने क्या किया, दोनों को ऐड किया बेटा, तो देखो यहाँ पे डेल्टा जी थ्री किसके इक्वल आ जाएगा, delta G naught one plus में डेल्टा जी नॉट टू, ठीक है। और देखो बेटा यहाँ से अपने को तो निकालना है क्या, यहाँ पे N F E naught cell निकालना है, सॉरी क्या निकालना है, ई नॉट निकालना है। तो देखो यहाँ पे डेल्टा जी क्या होता है बेटा, यहाँ पे माइनस का एन एफ ई नॉट, ये थर्ड के लिए लिख लेते हैं बेटा ये, और डेल्टा जी नॉट वन बेटा यहाँ पे एन कितना है इस इक्वेशन के लिए, एन वन था, तो बेटा ये आ गया वन इंटू में माइनस का आएगा, ध्यान रखना बेटा ये एफ, एफ को एफ ही रख लेते हैं, और ई नॉट कितना था इसके लिए बेटा ये जीरो पॉइंट वन फाइव था, प्लस में डेल्टा, थोड़ा इसको ऊपर लिख लेता हूँ मैं इस इक्वेशन को, ये था बेटा डेल्टा जी नॉट थ्री था, ये किसके इक्वल है। अब देखो बेटा यहाँ पे ये जो डेल्टा जी थ्री था जी नॉट थ्री, ये किसके इक्वल है, delta G naught one plus में डेल्टा जी नॉट टू, ठीक है। तो ये इक्वेशन मैं यहाँ पे ऊपर लिख दी बेटा इसको। अब देखो यहाँ पे डेल्टा जी नॉट थ्री क्या बेटा, माइनस का N F E naught three ले लेते हैं थर्ड इक्वेशन के लिए, और जी नॉट वन कितना बेटा ये माइनस का N F E naught one plus में आ जाएगा बेटा ये माइनस का N F E naught two, ठीक है। अब देखो बेटा यहाँ से एन की वैल्यू रखे इसमें, इसके लिए कितना बेटा टू है ये, तो माइनस का टू इंटू में एफ आप इंटू में क्या था बेटा ये ई नॉट थ्री था, इक्वल्स टू क्या बेटा यहाँ पे एन कितना है, एन वन है इस इक्वेशन के लिए, तो माइनस का वन इंटू में एफ इंटू में क्या आ गया बेटा ये ई नॉट वन आ गया। माइनस का क्या हो जाएगा ये, माइनस का बेटा एन कितना है वन है, एन कितना बेटा ये वन है, ई नॉट की भी वैल्यू रख देता हूँ मैं यहाँ पे, एफ इंटू में ई नॉट कितना बेटा फर्स्ट के लिए 0.15 माइनस में एन कितना बेटा सेकंड के लिए 1 था, एफ को एफ रखा और ई नॉट टू कितना बेटा सेकंड इक्वेशन के लिए 0.50 था बेटा, ये 0.50। ठीक है, तो देखो अपने पास क्या आ गया बेटा, यहाँ से ये आ जाता है माइनस का two F E naught three, ठीक है, माइनस का ये आ जाएगा बेटा अपने पास। देखो यहाँ से इन दोनों से बेटा ये एफ कॉमन ले लेता हूँ मैं, तो एफ कॉमन ले लिया तो देखो क्या बचेगा अपने पास, माइनस का है बेटा जीरो पॉइंट वन फाइव और माइनस का क्या हो जाएगा ये जीरो पॉइंट फाइव जीरो। ठीक है बेटा, तो एफ से एफ देखो कैंसिल हो गए, तो अपने पास देखो ई नॉट थ्री और बेटा ये आ गया माइनस का two E naught three equals to है माइनस, ये इसको ऐड कर दे बेटा, माइनस माइनस ये क्या हो गया अपने पास जीरो पॉइंट सिक्स फाइव हो गया। और यहाँ से बेटा ये ई नॉट थ्री देखो माइनस से माइनस कैंसिल कर देना, ये ई नॉट थ्री कितना आ गया अपने मेरे पास थर्ड इक्वेशन के लिए, तो ये आ जाता है zero point six five divided by two, तो बेटा कितना आ जाएगा ये जीरो पॉइंट थ्री टू फाइव आ रहा है देखो ये। ठीक है, जीरो पॉइंट सिक्स फाइव को टू से डिवाइड कर देंगे कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट थ्री टू फाइव आ जाएगा। ठीक है, तो ये अपने पास आंसर हो गया बेटा जीरो पॉइंट थ्री टू फाइव। ठीक है, सिक्सटी पॉइंट सिक्सटी फाइव का बेटा हाफ कितना हो जाता है zero point six, zero point three two five volt. ठीक है बेटा, ये तो आपको इस क्वेश्चन को ऐसे सोल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, which of the following expression correctly represent the equivalent conductance at infinite dilution for aluminium sulphate. तो देखो इक्विवेलेंट कंडक्टेंस क्या होती है बेटा, जो अपने पास आयन होते हैं ना उनकी कंडक्टेंस का ही क्या होता है सम होता है। तो आयन्स क्या क्या बेटा अपने पास, एक तो एल्यूमिनियम आयन और एक सल्फेट आयन है बेटा। तो एल्यूमिनियम आयन और सल्फेट आयन इन दोनों का सम ही क्या आएगा बेटा, ये इक्विवेलेंट कंडक्टेंस आएगा। ठीक है, मोलर कंडक्टेंस पूछा होता है तो बेटा ट्वाइस ऑफ एल्यूमिनियम आयन आता है and thrice of sulphate ion आ जाता है, बट इक्विवेलेंट पूछा है तो आपका आंसर क्या होगा बेटा यहाँ पे बी होगा। उसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा सिमिलर सा क्वेश्चन दिख रहा है मेरे को। इस बार क्या पूछा बेटा यहाँ पे, देखो ये क्या अपने पास कॉपर टू से बेटा कॉपर के लिए ई नोट दे दिया और कॉपर टू से बेटा कॉपर प्लस का ई नोट दे दिया, और निकालना क्या बेटा कॉपर प्लस से इसका निकालना है। देखो तो इसके लिए अपने को देखना है कि कौन सी इक्वेशन को किसके साथ प्लस करना है। ये इक्वेशन वन है, ये इक्वेशन टू है, और बेटा अपने को ओवरऑल इन दोनों से ये चाहिए बेटा थर्ड वाली इक्वेशन। तो थर्ड वाले में देखो सी you plus बेटा ये था अपने पास, इस तरफ है बेटा, ये माइनस करूंगा तो इस तरफ आ जाएगा ये, तो क्या कर दें वन में से टू को माइनस कर देते बेटा, वन में से टू को माइनस कर देते हैं। ठीक है, हाँ देखो सबसे पहले तो मैं इक्वेशन फर्स्ट के लिए क्या लिख रहा हूँ, इसके लिए इसका जो डेल्टा जी वन है ना बेटा, डेल्टा जी नॉट वन, ये क्या हो जाएगा माइनस का N F N F E naught, और बेटा ये एन कितना है इसमें टू है, एफ को एफ रखा, ई नॉट कितना है यहाँ पे zero point three three seven, zero point three three seven volt. तो ये आ गया बेटा डेल्टा जी वन आ गया। इसके लिए बेटा लिखते डेल्टा जी टू लिखते, देखो ये डेल्टा जी टू ये हो गया माइनस का एन एफ ई नॉट. तो बेटा इसके लिए एन कितना है वन है, एफ को एफ रखा, ई नॉट कितना है इसके लिए जीरो पॉइंट वन फाइव थ्री, और इस इक्वेशन के लिए निकालना बेटा ये अपने को, ठीक है। तो देखो इसके लिए डेल्टा जी थ्री, इसको जी टू लिख लेते हैं, डेल्टा जी थ्री निकालना बेटा अपने को, ये क्या हो गया माइनस का एन एफ ई नॉट, तो इसका ई नॉट तो निकालना अपने को बेटा ये। तो देखो यहाँ से सबसे पहले तो क्या करना पड़ेगा बेटा इस इक्वेशन को लाने के लिए, इन दोनों को क्या किया बेटा ऐड किया मैंने, सॉरी क्या करना पड़ेगा इसको सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, सॉरी फर्स्ट में से बेटा टू को क्या कर देंगे सब्ट्रैक्ट करेंगे अपन सबसे पहले। तो इसका मतलब देखो ये जो डेल्टा जी थ्री है ना बेटा, ये किसके इक्वल आया बेटा, ये डेल्टा जी नॉट वन, ये फर्स्ट था बेटा, इसमें से बेटा सेकंड को क्या किया अपन ने सब्ट्रैक्ट किया। देखो इसमें से बेटा इसको माइनस करेंगे तो माइनस माइनस और ये भी माइनस बेटा ये, तो देखो अपने पास क्या मिलेगी ओवरऑल इक्वेशन। देखो यहाँ से बेटा कॉपर टू प्लस प्लस का था बेटा ये, ये माइनस का, ये कैंसिल हो जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन से बेटा एक इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो जाएगा, और ये माइनस का बेटा कॉपर प्लस है, इधर आएगा तो बेटा प्लस का हो जाएगा। मतलब इसको फर्स्ट में से बेटा टू को माइनस कर देंगे तो ये अपने पास ओवरऑल इक्वेशन आ जाएगी, ठीक है। तो बेटा यही किया मैंने यहाँ पे। तो थर्ड जो थर्ड का जो डेल्टा जी थ्री है वो किसके इक्वल आएगा बेटा, फर्स्ट के में से, फर्स्ट के में से बेटा सेकंड को माइनस कर दें, फर्स्ट के डेल्टा जी में से किसको माइनस कर दे, सेकंड को माइनस कर दे बेटा। देखो फर्स्ट का डेल्टा जी नॉट वन कितना अपने पास यहाँ पे, थर्ड का लिखता हूँ पहले, तो ये क्या था बेटा थर्ड वाला माइनस का N F E naught cell है बेटा, ये एन कितना इसके लिए वन है, एन कितना बेटा यहाँ पे एन वन था, तो माइनस का वन एफ ई नॉट अपने को निकालना है बेटा ये, equals to delta G one के लिए कितना आ गया माइनस का टू इंटू में एफ इंटू में zero point three three seven minus है बेटा ये, और माइनस का ही क्या था ये था अपने पास डेल्टा जी टू माइनस का वन इंटू एफ इंटू में जीरो पॉइंट वन फाइव थ्री, ठीक है। तो देखो बेटा यहाँ से तो ये माइनस माइनस ये तो क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, माइनस का टू एफ। अब देखो यहाँ से एक चीज अपन कॉमन निकाल लेते हैं बेटा, ये देखो एफ कॉमन ले लिया बेटा, ये माइनस का एफ कॉमन ले लेते हैं, ये एफ ही कॉमन ले लेते हैं बेटा ये, एफ पॉइंट माइनस का टू एफ और ये था बेटा, ठीक है, zero point three three seven, zero point three three seven. देखो यहाँ से अपन ने कॉमन ले लिया बेटा, इसमें से एफ कॉमन ले लिया, ये एफ कॉमन ले लिया तो ये बचेगा बेटा माइनस का टू, ये इंटू में था माइनस का टू इंटू में जीरो पॉइंट थ्री थ्री सेवन, ये माइनस माइनस क्या हो गया बेटा, प्लस हो गया, और इसमें से भी अपन ने एफ कॉमन ले लिया तो ये बचेगा अपने पास जीरो पॉइंट वन फाइव थ्री। बेटा ये इधर था एफ से, देखो ये था अपने पास माइनस का एफ ई नोट है बेटा ये, तो एफ से एफ कैंसिल हो गया बेटा ये, ठीक है। अब देखो अपने पास क्या बचता है यहाँ पे, इसको बेटा टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट थ्री थ्री सेवन को टू से करते हैं, देखो यहाँ पे तो ये आ रहा अपने पास माइनस का टू सेवन जा फोर्टीन, टू थ्री जा सिक्स और एक सेवन, टू थ्री जा सिक्स और ये zero point zero point six seven four आ गया बेटा ये, ठीक है। और यहाँ पे देखो ये था बेटा यहाँ पे प्लस का जीरो पॉइंट वन फाइव थ्री, तो इन दोनों को देखो ऐड कर देते हैं यहाँ पे अपन, पॉइंट सिक्स सेवन फोर प्लस में पॉइंट वन फाइव थ्री, ठीक है। तो देखो बेटा इसका अपने पास आ रहा है ये ई नोट, देखो कितना आ गया यहाँ पे, इन दोनों को एक सेकेंड, zero point six seven four minus में क्या पॉइंट वन फाइव थ्री, देखो बेटा ये आ जाएगा, ये माइनस का था ये, तो ये आ गया अपने पास माइनस का जीरो पॉइंट फाइव टू वन, ठीक है। तो देखो यहाँ पे दिखाई देगा बेटा, यहाँ पे देखो यहाँ पे लिख देता हूँ मैं लास्ट स्टेप, माइनस का था बेटा ई नॉट और ये किसके इक्वल आ गया था यहाँ पे माइनस का zero point six seven four, zero point six seven four और बेटा प्लस का था ये जीरो पॉइंट वन फाइव थ्री, तो इसको बेटा यहाँ पे क्या आ गया अपने पास माइनस का जीरो पॉइंट फाइव टू वन बचेगा ये, तो बेटा माइनस से माइनस कैंसिल हो गई, तो ई नॉट देखो क्या आ जाएगा अपने पास यहाँ पे, E naught equals to zero point five two one, ये आ गया अपने पास। तो जीरो पॉइंट फाइव टू बेटा आंसर क्या अपने पास डी आंसर है यहाँ पे, ठीक है। कौन सा आंसर आएगा बेटा यहाँ पे, डी आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है the equilibrium constant of the reaction. आपको क्या निकालना है बेटा, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट निकालना है, केसी निकालना है, ठीक है। और अपने को दे रखा है बेटा ई नॉट दे रखा है, तो केसी का और ई नॉट का बेटा रिलेशन होता है डायरेक्ट। देखो क्या होता है, लॉग केसी इक्वल्स टू होता है बेटा ये ई नॉट एन इंटू में E naught, E naught cell upon में बेटा कितना था ये zero point zero five nine one, ठीक है, ये होता है। तो बेटा इस इक्वेशन के लिए एन की वैल्यू की बात करें तो एन तो कितना है इसमें, number of electron loss gain कितने बेटा यहाँ पे टू है, तो एन अपने पास क्या है बेटा इसमें टू है। इंटू में ई नोट्स की बात करें तो कितना जीरो पॉइंट फोर सिक्स है, अपॉन में क्या था बेटा zero point zero five nine one, ठीक है। तो देखो टू को बेटा जीरो पॉइंट फोर सिक्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं, टू मल्टीप्लाई बाई पॉइंट फोर सिक्स और इसको डिवाइड कर देते हैं बेटा पॉइंट जीरो फाइव नाइन वन, तो ये आ रहा बेटा यहाँ पे fifteen point five six, fifteen point five six आ रहा बेटा। ये क्या है, लॉग केसी आया अपने पास, बट अपने को तो क्या निकालना बेटा, केसी निकालना है ना, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट निकालना है। तो देखो यहाँ से क्या आ गया, लॉग केसी इक्वल्स टू ये आ गया अपने पास फिफ्टीन पॉइंट फाइव सिक्स बेटा। तो यहाँ से केसी क्या हो जाएगा, देखो टेकिंग एंटी लॉग ले लेते हैं बोथ साइड, तो लॉग से एंटी लॉग क्या हो गया बेटा, कैंसिल हो गया यहाँ पे। तो एंटी लॉग किसका निकाल दे अपन, एंटी लॉग ऑफ 15.56, ठीक है। तो बेटा देखो क्या आ जाएगा, एंटी लॉग में डेसिमल से पहले होता बेटा वो पावर में चला जाएगा, टेन की पावर फिफ्टीन, और बेटा पॉइंट फाइव सिक्स आपको याद हो तो बेटा पॉइंट फाइव सिक्स की बात करें तो बेटा लॉग फोर की वैल्यू होती है, लॉग फोर होता है पॉइंट सिक्स जीरो टू जीरो, और लॉग थ्री होता है बेटा, लॉग थ्री होता है point four double seven eight one. तो या तो देखो, देखो ये जो पॉइंट फाइव सिक्स है बेटा वो किसके क्लोज है, फोर के क्लोज है, तो फोर इंटू में टेन की पावर, ये राउंड अप कर लेंगे बेटा, ये एक्चुअली तो आएगा थ्री पॉइंट समथिंग आएगा, एट या नाइन के समथिंग, तो राउंड अप में करेंगे तो इसको कितना कर लेंगे बेटा अपन, फोर इंटू टेन की पावर फिफ्टीन, ठीक है, क्योंकि अपने पास देखो टेन की पावर फिफ्टीन के साथ तो एक ही आंसर था, तो ये सी आंसर आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है बेटा, क्वेश्चन है यहाँ पे ई नॉट दे रखा है बेटा, एफ ई टू से एफ ई का दे रखा है, और एफ ई थ्री से बेटा एफ ई टू का दे रखा है, और अपने को पूछा है बेटा एफ ई प्लस, देखो यहाँ पे देखो सबसे पहले तो एफ ई टू प्लस से एफ ई बन रहा है बेटा ये, तो दो इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, गेन कर रहा है, और इसका जो ई नॉट वैल्यू है वो है माइनस का zero point four four one.
सेकंड क्या कह रहा है बेटा, जो ई नोट है एफ ई थ्री प्लस से क्या बना बेटा, ये एफ ई टू प्लस बना, और ये क्या करेगा बेटा, एक इलेक्ट्रॉन गेन किया यहाँ पे, ये बन गया बेटा। निकालना किसका कह रहा है बेटा यहाँ पे, F E plus F E three plus, F E plus F E three plus, और इससे क्या बन रहा है, थ्री एफ ई टू बन रहा है बेटा। ये देखो ये कह रहा है कि अपन क्या कर दें इसमें से, एफ ई थ्री प्लस से बेटा अपने को प्रोडक्ट साइड में, F E three plus sorry reactant side में चाहिए, एफ ई चाहिए अपने को इस साइड में बेटा। इसके लिए ई नोट लिख देता हूँ पहले तो मैं, इसका जो ई नोट है वो कितना है बेटा, सेकंड वाले के लिए जीरो पॉइंट सेवन सेवन वोल्ट है, ठीक है। तो अपने को फाइनल इक्वेशन बेटा ये लानी है, ठीक है। देखो क्या करें इसके लिए अपन, सबसे पहले तो इस इक्वेशन को बेटा मैं रिवर्स करके लिख रहा हूँ, देखो ठीक है, फर्स्ट वाले को बेटा, तो इसको मैं ऑक्सीडेशन, ये रिडक्शन के टर्म में, मैं इसको ऑक्सीडेशन के टर्म में लिख देता हूँ। तो ऑक्सीडेशन के टर्म में लिखेंगे बेटा, इसका ई नोट क्या आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा, ये माइनस था क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और ये क्या बन जाएगा, एफ ई से एफ ई टू प्लस। देखो इसको ऐसे लिख सकते हैं अपन, अब ये था बेटा, ये इसको ऐसे लिख सकते हैं एफ ई से एफ ई टू प्लस, और ये क्या कर रहा है बेटा, टू इलेक्ट्रॉन लॉस कर रहा है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे तो अपने को एफ ई और ये एफ ई थ्री प्लस ये दोनों क्या हो जाएंगे बेटा, ऐड हो जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। और इससे क्या बन जाएगा बेटा, एफ ई टू प्लस बन जाएगा। अब देखो यहाँ पे ध्यान दो कि बेटा यहाँ पे इलेक्ट्रॉन तो क्या है, वन है, ठीक है, और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन कितने थे, टू थे, तो अपन इसको क्या कर लेंगे, मतलब ये देखो सेल के लिए इस सेल को अपन जोड़ें यहाँ से, तो इसका मैं डायरेक्ट ई नोट निकाल देता हूँ। देखो इसके लिए तो बेटा देखो ई नोट कैसे निकालते हैं अपन, ई नोट सेल, सेल बना रखा बेटा ये, तो क्या हो गया, E naught cathode minus E naught anode. तो कैथोड कौन सा होता है बेटा, रिडक्शन वाला, तो रिडक्शन तो इसका हुआ है, तो इसका कितनी वैल्यू है, जीरो पॉइंट सेवन सेवन है बेटा, ये रिडक्शन वाली वैल्यू रखनी है बेटा ये, और यहाँ पे भी रिडक्शन वाली ही वैल्यू रखनी है। तो देखो ये ऑक्सीडेशन पोटेंशियल था बेटा ये, और रिडक्शन पोटेंशियल क्या होगा इसका, रिडक्शन पोटेंशियल माइनस का जीरो पॉइंट फोर फोर वोल्ट, ये रिडक्शन पोटेंशियल था बेटा ये। तो एनोड क्या था अपने पास, ये था बेटा एनोड, तो इसकी वैल्यू कितनी है देखो यहाँ पे, माइनस का माइनस माइनस क्या हो जाएगा बेटा, प्लस हो जाएगा, माइनस का क्या है जीरो पॉइंट फोर फोर वन है, तो बेटा माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, तो zero point seven seven one, zero point seven seven one plus में क्या कर दें यहाँ पे पॉइंट फोर फोर वन कर देते हैं। तो ये बेटा आ रहा है, इन दोनों का करते हैं तो यहाँ पे one point two one two volt आ रहा है। तो one point two one two volt बेटा अपने पास कौन सा आंसर है यहाँ पे, डी आंसर है बेटा ये देखो, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, E naught for the cell, एक सेल है बेटा यहाँ पे और उसका ई नोट दे रखा है, this is E naught, ये क्या गिवन अपने को ई नोट दे रखा है, सेल पोटेंशियल दे रखा है, और निकालना क्या बेटा, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट निकालना है। तो देखो अभी अपन ने देखा था लॉग के सी इक्वल्स टू क्या होता है बेटा, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का और ई नोट के साथ रिलेशन होता है एन इंटू में ई नोट सेल अपॉन में बेटा zero point zero five nine one. तो बेटा इस, इस इक्वेशन के लिए एन कितना बेटा टू है और ई नोट सेल कितना बेटा ये वन पॉइंट वन वोल्ट था बेटा ये, अपॉन में कितना है zero point zero five nine one है, ठीक है। तो वन पॉइंट वन को बेटा टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये कित-, तो कितना आ गया टू पॉइंट टू आ गया। और डिवाइड किससे करना बेटा इसको जीरो पॉइंट डिवाइड करना अपने को zero point zero five nine one से, तो ये आ जाता है बेटा zero point zero five nine one से डिवाइड करते हैं तो ये आता है thirty seven point, thirty seven point two two. तो बेटा इसका लॉग कैसी आया अपने पास, ये अपने को तो क्या निकालना है बेटा, कैसी निकालना है, taking anti log both side, तो एंटी लॉग ले लेंगे बेटा किसका थर्टी सेवन पॉइंट टू टू का। तो बेटा ये जो डेसिमल से पहले होता है वो टेन की पावर में चला जाएगा, टेन की पावर थर्टी सेवन। और बेटा पॉइंट टू टू की बात करें तो अपने को पता है बेटा पॉइंट थ्री जीरो वन जीरो तो लॉग टू का होता है, ठीक है ना। पॉइंट थ्री लॉग टू की वैल्यू कितनी है पॉइंट थ्री जीरो वन जीरो बेटा ये। तो बेटा पॉइंट टू टू बेटा टू से भी कम मिलेगा, मतलब अप्रोक्स ले लेता हूँ मैं वन पॉइंट फाइव के आसपास आ रहा होगा बेटा। तो अपने को तो पावर वाला ही चेक करना बेटा, तो टेन की पावर कितना है यहाँ पे थर्टी सेवन आ रहा है बेटा, टेन की पावर कितना आ रहा है ये थर्टी सेवन आ रहा है, ये प्लस में आएगा बेटा यहाँ पे आंसर टेन की पावर थर्टी सेवन, ठीक है। तो ये अपने पास कौन सा आंसर हो जाएगा बेटा यहाँ पे डी आंसर हो जाएगा, टेन की पावर थर्टी सेवन बेटा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, five ampere current is pass through a solution of zinc sulphate. कितना करंट पास किया बेटा ये फाइव एम्पियर करंट पास किया, तो ये अपने को क्या दे रखा है बेटा ये आई दे रखा है, ये आई दे दिया, टाइम दे दिया बेटा फोर्टी मिनट के लिए, और पूछा है कि जिंक का कितना अमाउंट बेटा डिपॉजिट होगा, ठीक है, जिंक सल्फेट सॉल्यूशन से बेटा। तो जिंक सल्फेट सॉल्यूशन होता है उसमें जिंक टू प्लस आयन था बेटा, ये टू इलेक्ट्रॉन गेन करता है और ये क्या बना रहा है बेटा जिंक बना रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब देखो बेटा यहाँ पे अपने को क्या निकालना है यहाँ पे कि कितना जिंक का डिपॉजिट हो रहा है बेटा ये। तो सबसे पहले तो यहाँ पे ध्यान दो कि इस मैं डायरेक्ट भी निकाल दूं बेटा, डायरेक्ट फॉर्मूला लगा लें, डब्ल्यू इक्वल टू क्या होता है बेटा जेड आई टी होता है, और जेड क्या था बेटा यहाँ पे ई अपॉन में छियानवे पाँच सौ इंटू में आई इंटू टी कर दे बेटा ये। तो बेटा ई कितना है यहाँ पे इक्विवेलेंट वेट की बात करें जिंक का कितना होता है बेटा ये सिक्सटी फाइव होता है, अपॉन में क्या कर देंगे इक्विवेलेंट वेट, मोलर मास था बेटा सिक्सटी फाइव डिवाइडेड बाई टू करना इंटू में छियानवे पाँच सौ इंटू में आई है बेटा यहाँ पे फाइव एम्पियर और टाइम बेटा चालीस मिनट था, इसको सेकंड में जरूर कर लेना, इंटू में क्या कर देंगे सिक्सटी कर देंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ से जीरो से जीरो कैंसिल हो गया बेटा ये दोनों, और ये आ जाएगा बेटा अपने पास फाइव फोर जा ट्वेंटी हो गए बेटा यहाँ पे, तो टू से किया बेटा इसको तो टेन आ गया, तो सिक्स फिफ्टी था ऊपर, ठीक है, सिक्स फिफ्टी है, डिवाइड में बेटा अपने पास क्या है नाइन सिक्सटी फाइव है, six fifty divided by nine six five, तो जीरो पॉइंट सिक्स सेवन थ्री आ रहा है बेटा ये, तो कुछ गड़बड़ की है देखो इसमें, zero point six seven three, sixty five multiply by sixty five multiply करना था बेटा फाइव से, मल्टीप्लाई था ये फोर्टी से, मल्टीप्लाई था सिक्सटी से, और इसको डिवाइड करना है टू से, और डिवाइड करना है nine six five double zero से बेटा, फोर पॉइंट जीरो फोर आ रहा है बेटा, ठीक है ना, फोर पॉइंट जीरो फोर। तो फोर पॉइंट जीरो फोर बेटा आंसर अप्रोक्स ही है अपने पास, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, डी आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसको एक बार चेक करना है, यहाँ पे कैलकुलेशन मिस्टेक थी, तो आप इसको करेंगे तो कितना आ रहा है, कैलकुलेट किया मैंने फोर पॉइंट जीरो फोर ग्राम के समथिंग, ठीक है। सिक्स फिफ्टी इंटू में सिक्स रह गया था बेटा देखो पीछे, ठीक है। तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, फोर पॉइंट जीरो फोर आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा बेटा यहाँ पे, जिंक से जिंक टू प्लस आयन, देखो ये क्या बन रहा है बेटा, जिंक से जिंक टू प्लस आयन बन रहा है, जिंक से क्या बन रहा है यहाँ पे, जिंक टू प्लस आयन बन रहा है, और एफ ई से F E two plus ion बन रहा है। अपने को इस सेल के लिए बेटा क्या निकालना है, ई एम एफ निकालना है। तो देखो ध्यान दो, जिंक का क्या हुआ बेटा, ऑक्सीडेशन हुआ है, और बेटा एफ ई का क्या हुआ है यहाँ पे, रिडक्शन हुआ है। तो अपने को ई नॉट निकालना है बेटा इस सेल का ईएमएफ, तो कैसे निकालते हैं, E naught cathode minus E naught anode. Cathode कौन सा होता है बेटा, रिडक्शन वाला, ये था अपने पास कैथोड, और ये क्या होता है बेटा, एनोड होता है। तो कैथोड देखो ई नॉट कैथोड, कैथोड वाला क्या अपने पास एफ ई है बेटा, तो एफ ई का रिडक्शन पोटेंशियल, ये ध्यान देना बेटा, ये दोनों किसकी वैल्यू दे रखी है, ऑक्सीडेशन वाली दे रखी है। तो अपन मैं इसको रिडक्शन की टर्म में लिखूंगा तो देखो इसका रिडक्शन पोटेंशियल ये हो जाएगा माइनस का जीरो पॉइंट फोर फोर वोल्ट, और इसका हो जाएगा बेटा ई नॉट माइनस का zero point seven six volt. Reduction वाली वैल्यू लिख लेते हैं क्योंकि ये इस फॉर्मूले में अपने को क्या चाहिए बेटा, रिडक्शन की वैल्यू चाहिए। तो ई नॉट रिडक्शन वाला क्या था बेटा, एफ ई, तो एफ ई वाली वैल्यू कितनी है, माइनस का जीरो पॉइंट फोर फोर, माइनस में बेटा कितना जाएगा ये जीरो पॉइंट सेवन सिक्स। तो माइनस माइनस क्या हुआ बेटा, ये प्लस हो गया, देखो ये तो माइनस का जीरो पॉइंट फोर फोर और ये हो गया प्लस का जीरो पॉइंट सेवन सिक्स। तो बेटा एक माइनस सेवन सिक्स में से बेटा फोर फोर गए यहाँ पे, तो ये गया बेटा कितना बचेगा, two three zero point three two आ जाएगा बेटा अपने पास आंसर। तो कौन सा आएगा बेटा, डी आंसर आ जाएगा ये।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन उसके बाद स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल अपने को लिथियम दे रखा है बेटा, बेरियम, सोडियम, मैग्नीशियम मेटल दे रखी है, और which one of the following, which one of the following strongest reducing oxidising agent पूछा बेटा। और ये सारी वैल्यूज बेटा कौन सी दे रखी है, देखो रिडक्शन वाली वैल्यू दे रखी है। तो देखो अपने को पता है कि रिड्यूसिंग पावर की बात करें बेटा, रिड्यूसिंग पावर ये होती है बेटा इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल के। ठीक है, तो ऑक्सीडाइजिंग पावर की बात कर लूं मैं यहाँ पे, ऑक्सीडाइजिंग पावर वो होती है बेटा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल के। मतलब जिसका रिडक्शन पोटेंशियल बेटा ज़्यादा होगा, जिसका रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा होगा तो वो क्या हो जाएगा बेटा अपने पास स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो जाएगा। तो देखो सबसे ज़्यादा किसका बेटा, ये तो लिथियम का है माइनस का 3.0, ये उसके बाद बेरियम का हो गया बेटा, उसके बाद ये किसका हो गया, सोडियम का हो गया। तो सबसे ज़्यादा कौन सा बेटा, ये मैग्नीशियम वाला है माइनस में, देखो ये सबसे ज़्यादा है। तो इसका मतलब जिसका एसआरपी ज़्यादा उसकी ऑक्सीडाइजिंग पावर भी क्या होगी बेटा, ज़्यादा होगी। तो कौन सा ऑप्शन है बेटा अपने पास यहाँ पे, मैग्नीशियम आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद है बेटा on electrolysis of dilute sulphuric acid using platinum electrode the product obtained at the anode. तो बेटा एनोड पे पूछा बेटा कौन सा प्रोडक्ट बनेगा, तो एनोड पे देखो चार्ज होता है बेटा, एनोड की बात करें तो पॉजिटिव चार्ज होता है, इसके पास कौन से आयन जाएंगे बेटा, नेगेटिव आयन जाएंगे। तो डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड है तो बेटा एक क्या अपने पास सल्फेट आयन था और दूसरा क्या बेटा हाइड्रोक्साइड आयन था। तो कौन सा डिस्चार्ज होगा बेटा इसमें, तो जिसका बेटा डिस्चार्ज पोटेंशियल कम होगा, तो डिस्चार्ज पोटेंशियल लोअर किसका होता है बेटा, OH नेगेटिव का होता है। तो OH नेगेटिव क्या बनाएगा बेटा, ये वाटर प्लस में ऑक्सीजन गैस बना लेगा इसको। ठीक है, तो इसको बैलेंस करने के लिए बेटा यहाँ पे टू कर देंगे, टू से तो होगा नहीं है, इसको कर देते हैं फोर कर देते हैं। देखो यहाँ पे अपने को दो और दो चार ये ले लेते हैं, तो फोर ओ एच आयन ले लेंगे बेटा, ये फोर ओ एच आयन थे तो क्या बन गया बेटा यहाँ पे टू वाटर मॉलिक्यूल बन जाएगा और एक ऑक्सीजन, एक मोल ऑक्सीजन गैस बन जाएगी। और इसने क्या किया बेटा यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को लॉस किया, कितने इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन लॉस कर देते हैं। तो कौन सी गैस बनी बेटा यहाँ पे, ऑक्सीजन गैस बनती है। ठीक है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा बेटा ये। तो ये था बेटा अपने पास इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के क्वेश्चन थे।